क्लास, uh, आज हमारा टॉपिक है disposal of dead body. Disposal of dead body क्या है? डेड बॉडी मीन्स जो भी uh, इंसान मर जाता है उसके जो भी uh, शरीर में जो मरी हुई बॉडी होती है उसी को हम डेड बॉडी बोलते हैं। So death is universal to all human beings. It is ultimate reality, whoever is born will die one day. Means death क्या यूनिवर्सल है? जब कोई भी इंसान, कोई भी पर्टिकुलर पर्सन बॉर्न हुआ है तो उसकी डेथ भी होना एक दिन ज़रूरी है। ओके, तो इसके जो भी हम डेड बॉडी होती है उसको किस तरीके से हम डिस्पोज करते हैं आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे। आप लोगों ने कुछ मेथड्स तो इसके पढ़े ही होंगे कि आप जैसे हिंदुइज्म रहते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, जो भी हम डेड डेड बॉडी होती है उसको ब्यूरियल करते हैं, मीन्स जलाते हैं, है ना। बहुत से लोग दफनाते हैं, है ना। तो ये सब क्या है, आ, आ, सारा डेड बॉडी जो भी डिस्पोज करते हैं वो अलग-अलग मेथड्स हैं, अलग-अलग हमारे कास्ट के अकॉर्डिंग, है ना, रिलीजियस के अकॉर्डिंग अलग-अलग हमारे मेथड्स हैं किसको बॉडी को डिस्पोज करने के। तो आज हम कुछ सम मेथड्स पढ़ेंगे जो हमें डेड बॉडी को डिस्पोज करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। Okay, so first is dis, uh, disposal of dead is done by various methods. First, incineration. Incineration. Incineration means क्या होता है? Uh, uh, incineration में जो डेड बॉडी होती है, अभी एक मिनट मैं ये सारा आपको एक बार बता देती हूँ, फिर उसके बाद मैं डिस्कस करूँगी। फर्स्ट है incineration, second burial, third water submersion, and fourth cannibalism, and fifth body donation, and sixth one body world display, seventh left to be eaten away by vultures and aerial uh, burial, and uh, eighth one is hydrolysis dissolution, and ninth one is freezing with liquid nitrogen. Okay, तो फर्स्ट इंसिनरेशन के बारे में पढ़ते हैं हम। इंसिनरेशन क्या होता है? इसमें जो डेड बॉडी होती है, ठीक है, उसको क्या करते हैं, इंसिनरेट करते हैं। मीन्स जो आप लोगों ने देखा होगा जो हमारे शमशान घाट वगैरह होते हैं जहाँ पे हम डेड बॉडी को डिस्पोज करते हैं, तो उनमें एक मशीन का यूज़ किया जाता है, है ना। तो इसमें क्या है, जो ये लोग बोलते हैं कि जो जैसे जो बुद्धिज़्म लोग हैं वो इंसिनरेशन करते हैं, मशीन में डेड बॉडी को डालते हैं और सीधे वो बॉडी पूरा बर्न हो जाता है। उसके बाद जो हमें उस उनका जो वेस्ट, मतलब जो राख बोलते हैं हम जैसे, वो हमें मिलता है। वो बुद्धिज़्म लोग ऐसा मानते हैं, वो यही यूज़ करते हैं इंसिनरेशन, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो डेड बॉडी है उसको जलाया नहीं जाता, सिर्फ आ, जो मशीन है उसके अंदर डाल दिया जाता है, उसके बाद उन्हें सिर्फ उसकी राख मिलती है जो भी है। तो इंसिनरेशन में वो इसलिए कहते हैं क्योंकि वो इंसिनरेशन करते हैं, इसलिए करते हैं क्योंकि यदि वो हम लोग जैसे जलाते हैं डेड बॉडी को, तो वो कहते हैं कि नहीं, डेड बॉडी जो है वो एक गुड चीज़ है, मतलब एक बहुत अच्छी चीज़ है, मतलब जो बॉडी है वो उसको अच्छा मानते हैं, ठीक है। तो वो कहते हैं अच्छी चीज़ को जलाया नहीं जाता, वो ये बोलते हैं। इंसिनरेशन में ही वही मैंने अभी आपको बताया, एक इलेक्ट्रिसिटी के एक मशीन होती है इलेक्ट्रिसिटी की, उसके अंदर डेड बॉडी को डाल देते हैं, ठीक है। तो इस, ये मेथड होता है इंसिनरेशन, ठीक है। इसमें जो डेड बॉडी होती है उसको एक मशीन के अंदर डाल दिया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी के से जो डेड बॉडी है उसको डिस्पोज किया जाता है, ठीक है। इसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करते हैं, इस मेथड को बोलते हैं हम इंसिनरेशन। ये ऐसा कौन करते हैं, बुद्धिज्म में जो लोग होते हैं वो मोस्टली इस मेथड्स को अपनाते हैं। Okay, second one is burial. Burial में क्या है, जो भी दफनाते हैं हम बॉडी को, जैसे मैंने ब्यूरियल मेथड आपको बताया था आपके जो कंपोज करने के मेथड में, जो जो आपका मतलब जो waste product, disposal of waste product मैंने जब पढ़ाया था तो आपको ये वाला मेथड बताया था कि मतलब जो गड्ढा खोद के उसके नीचे जो भी वेस्ट प्रोडक्ट को दफनाना, दैट इज़ ब्यूरियल मेथड। वैसे ही इसमें है, जैसे जो डेड बॉडी होती है उसको गड्ढा खोद के, कोई भी एक डिच खोद के उसके अंदर जो डेड बॉडी होती है उसको दफना के उसके ऊपर मिट्टी डालना, that is burial method. Okay, तो जैसे ये किसमें आपने देखा होगा, जो मोमडन्स रहते हैं वो लोग ये वाला मेथड यूज़ करते हैं, क्रिश्चियन जो रहते हैं वो भी ये मेथड्स यूज़ करते हैं, बेरियल मेथड, ठीक है। ये दोनों मेथड समझ में आ गए। थर्ड वन है वाटर सबमर्जन। वाटर सबमर्जन में क्या है कि इसमें जो डेड बॉडी होती है उसको क्या करते हैं हम, पानी में बहा देते हैं, है ना, पानी में बहा देते हैं। इसमें जो, जो भी डेड बॉडी होती है, इसी मेथड को हम बोलते हैं सबमर्जन। क्या बोलेंगे, सबमर्जन। नेक्स्ट है कैनिबेलिज्म। फोर्थ वन कैनिबेलिज्म में क्या रहता है, जो डेड बॉडी होती है उसको लोग खा लेते हैं, मतलब जैसे ही उनको जलाया, डेड बॉडी को जला के, आधा जला के उसको खुद खाते हैं, ठीक है। ये कैनिबेलिज्म उसी को बोलते हैं। जैसे ये लोग क्या मानते हैं, जो कैनिबेलिज्म मेथड यूज़ करते हैं वो लोग ये मानते हैं कि जैसे अफ्रीका में ऐसे ये मेथड यूज़ किया जाता है, वो ये बोलते हैं कि जैसे हमारी मदर है तो हम अपनी मदर को खाएंगे तो क्या होगा कि वो हमारे, वो उसको बहुत प्योर मानते हैं, हम खाएंगे तो जैसे हमारी माँ ने हमें नाइन मंथ अपने पेट में आ, मतलब प्रेग्नेंट रही, तो आ, वैसे ही हम भी अपनी माँ को अपने खा के अपने पेट के अंदर रख सकते हैं, वो ऐसा थिंक सोचते हैं। तो यह है कैनिबेलिज्म, मीन्स जो भी डेड बॉडी होती है उसको बर्न करके उसको फ्लैश मतलब जो उनका मीट रहता है वो खाते हैं, that is cannibalism. Okay, four आपको समझ में आ गया incineration, burial, water submersion. And next one is body donation. Body donation आपने देखा ही होगा, बहुत जगह आपने टीवी में एडवर्टाइज भी देखा होगा कि बॉडी डोनेशन मीन्स क्या है। जैसे जो लोग होते हैं अपनी बॉडी को डोनेट कर देते हैं, आ, मतलब आ, उन्हें वो पहले से एक फॉर्म या ऐसी कोई भी डोनेशन जगह पे जाके बोलना करवा फॉर्म फिल करके आते हैं कि जब भी मेरी डेथ हो तो मेरी बॉडी को डोनेट कर दिया जाए। बॉडी डोनेशन में वही बॉडीज़ आती हैं जो आ, लोग अपनी बॉडी को डोनेट करते हैं, पहले से फॉर्म फिल करके बता के बोल देते हैं कि जब भी मेरी डेथ हो तो मैं मेरी बॉडी को डोनेट किया जाए, जैसे आ, जो भी रिसर्च वगैरह में काम आ सके, उनके हॉस्पिटल्स वगैरह में बॉडीज़ काम आ सके। और भी आपने देखा होगा जो लावारिस लोग रहते हैं, डेड बॉडी पड़ी रहती है, उनका कोई क्लेम करने वाला नहीं होता, कोई उनको उनके कोई फैमिलीज़ नहीं मिलती, कोई भी, तो उनको उनकी जो बॉडी होती है उसको डोनेट करते हैं, ठीक है, उसको यूज़ करते हैं किस पर्पज़ से, पोस्टमार्टम पर्पज़ से, या फिर जो मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल्स वगैरह रिसर्च के लिए उन बॉडीज़ का यूज़ कर लेते हैं, that is body donation. Okay, next one is body world display. Body world display में क्या रहता है, जो बॉडी रहती है उसमें से जो वाटर रहता है उसको निकाल दिया जाता है और जो उसकी बॉडी बच जाती है उसको मम्मी, जैसे आपने मम्मीज़ वगैरह देखी हैं तो वो बॉडी वर्ल्ड डिस्प्ले ही है। मीन्स आपने देखा होगा कहीं म्यूजियम्स वगैरह में मम्मी रखी रहती हैं, है ना, तो वो उनको डिस्प्ले के लिए रख देना है ना, तो उसी मेथड को बोलते हैं हम body world display. Plastination means वही है कि बॉडी में से वाटर को निकाल देना और उसकी जो भी बॉडी स्किन बच जाती है उसको फिर डिस्प्ले के लिए रख देना, that is body world display. Okay, seventh one is left to be eaten away by vultures, aerial burial. ये मेथड क्या होता है, इसमें जो ये मेथड्स यूज़ करते हैं जोरास्टेरियंस। जोरास्टेरियंस मीन्स पारसी लोग जो रहते हैं वो लोग इस मेथड को यूज़ करते हैं। इस मेथड में क्या होता है, ये आ, आग को जो आ, आग होती है उसको क्या प्योर मानते हैं और डेड बॉडी को इम्प्योर मानते हैं ये जोरास्ट्रियंस लोग। तो ये क्या करते हैं, उसमें आ, अपनी बॉडी को जलाते नहीं हैं, है ना, उसमें बॉडी को नहीं जलाते। तो ये क्या करते हैं, टेम्पल के ऊपर अपनी बॉडी को, जो भी इनका टेम्पल्स रहता है उसमें के ऊपर अपनी बॉडी, जो भी डेड बॉडी है उसको लटका देते हैं और उसके बाद आ, उसको आ, जलाते हैं, है ना। तो ये नहीं सॉरी, टेंपल के ऊपर उस बॉडी को लटका देते हैं और जो इन लोगों के वल्चर्स मीन्स जो पक्षी वगैरह रहते हैं, चील वगैरह जो रहते हैं, वो इसको खा लेते हैं। तो ये इस मेथड को बोलते हैं हम एरियल ब्यूरल मेथड और left to be eaten away by vultures means जो वल्चर्स के थ्रू लोग वल्चर्स जो होती हैं वो खा लेते हैं इस मेथड को।
सॉरी इस डेड बॉडी को, उसे ही हम एरियल ब्यूरियल मेथड कहते हैं। ये कौन करते हैं? Zoroastrians. Okay, next one is hydrolysis and dissolution. Hydrolysis और डिसोल्यूशन में क्या है, इसमें क्या रहता है, जो डेड बॉडी होती है उसको एल्कलाइन सॉल्यूशन में 92 गैलन्स ऑफ वाटर में डालते हैं, उसके साथ 4 गैलन्स ऑफ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड डालते हैं और फिर हीट करते हैं 300 डिग्री फ़ारेनहाइट पे, ठीक है। तो इसमें जो मेथड यूज़ किया जाता है उसे बोलते हैं हम हाइड्रोलाइसिस या डिसोल्यूशन मेथड। इसमें जो बॉडी होती है उसको उस उस हीट पे 300 डिग्री फ़ारेनहाइट हीट पे छोड़ दिया जाता है और ये वाटर 92 गैलन्स वाटर डाल दिया जाता है और पोटेशियम हाइड्रोक्लोराइड 4 गैलन्स डाल दिया जाता है उस पूरे सॉल्यूशन में। इस मेथड को बोलेंगे हम hydrolysis. Next is ninth, freezing with liquid nitrogen. इसमें क्या होता है, जो डेड बॉडी होती है उसको नाइट्रोजन के साथ डाल दिया जाता है, नाइट्रोजन डाल दिया जाता है, उसका सॉल्यूशन डाल दिया जाता है और डेड बॉडी को रख दिया जाता है। तो जो डेड बॉडी होती है वो बिल्कुल किस फॉर्म में आ जाती है, पाउडर फॉर्म में, है ना। आपने देखा होगा नाइट्रोजन जब भी हम अपनी स्किन पे डालते हैं किसी तो पाउडर फॉर्म आ जाती है। ऐसी जो डेड बॉडी होती है वो किसमें, पाउडर फॉर्म में आ जाती है, ठीक है। ये सारे मेथड्स हो गए आपके disposal of is done by various method. तो मैं फिर से एक बार आपको एक्सप्लेन करूँगी। फर्स्ट इंसिनरेशन। इंसिनरेशन में क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा जो भी डेड बॉडी होती है उसको डिस्पोज किया जाता है। ओके, तो ये मेथड्स कौन यूज़ करता है, बुद्धिज़्म लोग यूज़ करते हैं। वो ये मानते हैं कि जो आग, जो अग्नि है, फायर है, वो क्या है, प्योर है और डेड बॉडी इम्प्योर है। तो ब्यूरियल मेथड में क्या करते हैं हम, जो भी डेड बॉडी होती है उसको हम दफनाते हैं। ओके, ये मोस्टली कौन, क्रिश्चियंस में, मुस्लिम्स जो लोग रहते हैं वो लोग इस मेथड्स का यूज़ करते हैं। Next water submersion. Water submersion में क्या रहता है, जो डेड बॉडी होती है उसको पानी में बहा देते हैं। ओके, फोर्थ कैनिबेलिज्म। कैनिबेलिज्म में जो डेड बॉडी होती है उसकी जो मीट होता है उसको खा जाते हैं, है ना, डेड बॉडी को ईट करते हैं जला के। Next is body donation. Body donation के अंदर क्या रहता है, जो डेड बॉडी होती है उसको डोनेट करने, डोनेट कर देते हैं रिसर्च पर्पस या हॉस्पिटल पर्पस के लिए। ओके, जिससे उनकी बॉडी का यूज़ हो सके, मेडिकल कॉलेज के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कुछ अच्छा सीख सकें, इसके लिए वो डोनेट कर देते हैं अपनी बॉडी को, that is body donation. Next is body world display. Body world display में uh, वो आता है जैसे जो उस बॉडी के अंदर जो वाटर रहता है उसको रिमूव कर देते हैं और इसमें जो वाटर होता है उसको निकाल देते हैं world world sorry body world display में। इसमें जो फैटी टिश्यूज़ रहते हैं हमारी बॉडी के अंदर उसको भी निकाल देते हैं, जिससे और फिर इसमें प्लास्टिक्स फिल कर देते हैं, ठीक है। जो फिर जो हम डिस्प्ले ममीज़ वगैरह देखते हैं तो बिल्कुल अच्छे से हमें शो हो सके। जैसे आप लोग देखते हो कि आपके फंडामेंटल लैब्स में ममीज़ वगैरह रखी रहती हैं, तो वो क्या है, वो यही है, कुछ ओरिजिनल रहते हैं, ओरिजिनल डेड बॉडी रहते हैं, बस उसमें वाटर को निकाल दिया जाता है और जो फैट होती है उसको निकाल देते हैं और प्लास्टिक्स उसके अंदर फिल कर देते हैं। That is plastination method. Next is left to be eaten away by vultures aerial burial. इसमें वही था कि जो डेड बॉडी रहती, ये जोरास्ट्रियंस लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसमें जो डेड बॉडी होती है उसको टेंपल में के ऊपर टांग देते हैं। उसके बाद जो इसके जो वल्चर्स होते हैं, जो चील वगैरह होते हैं, वो आके इसको खा जाते हैं, तो उन्हें बहुत पवित्र मानते हैं कि हाँ हमारे जो डेड बॉडी है उसको इन लोगों ने खाया। ओके, तो इस मेथड को बोलते हैं aerial burial method. Next is hydrolysis dissolution. Hydrolysis dissolution में क्या होता है, अल्कलाइन सॉल्यूशन होता है, 92 gallons of water and 4 gallons of potassium hydro hydroxide होता है। उसको हम हीट करते हैं बॉडी को 300 डिग्री फ़ारेनहाइट पे और फिर जो बॉडी डिस्पोज हो जाती है। Next is freezing with liquid nitrogen. इसमें क्या करते हैं, जो नाइट्रोजन रहता है उसमें जो बॉडी रहती है उसको लिक्विड नाइट्रोजन के साथ रख दिया जाता है। ओके, फिर जो बॉडी होती है उसको डिस्पोज कर दिया जाता है। दैट ये सारे मेथड्स थे disposal of dead body. Hope so आपको समझ में आ गए होंगे। आप एक बार uh, फिर से गो थ्रू कर लेना, तो और कोई डाउट है तो आप मुझसे uh, पूछ सकते हैं। Thank you class.